तो इस वीडियो में जो हम चैंपियंस लीग का मैच कवर करने वाले हैं वो रहेगा बार्सिलोना वर्सेस डिनामो कीव के बीच। मैच का वेन्यू होगा कैंप नाउ बार्सिलोना। रात में 10:15 पीएम पे मैच स्टार्ट होने वाला है। अब दोस्तों बार्सिलोना के बारे में आप सभी जानते होंगे, स्पेनिश ला लीगा का one of the best club माना जाता है। ऑल्दो लियोनल मेसी के बाद से देखा जाए तो थोड़ा वीक जरूर हुआ है बार्सिलोना और अभी करेंटली एक ट्रांजिशन फेज में चल रहा है। नए नए यंग प्लेयर्स इनमें आ रहे हैं और धीरे धीरे अपने बेस्ट पे वापस आता जा रहा है। बात करें डिनामो कीव की, ये यूक्रेन का क्लब है और यूक्रेन का one of the top club माना जाता है। फिलहाल मैं आपको ये वाला ग्रुप स्टेज दिखाता हूँ। तो बार्सिलोना और डिनामो कीव के अलावा इस ग्रुप में बेनफिका और बायर्न म्यूनिक भी है। तो दोस्तों आप एक चीज़ गौर करना, ये दोनों ही बार्सिलोना और डिनामो कीव ने अभी तक दो दो मैचेस खेले हैं, लेकिन ये दोनों ही टीम्स अभी तक इस ग्रुप में एक भी गोल स्कोर नहीं कर पाई है। आप देखेंगे बार्सिलोना तो इवन अपने दोनों मैचेस हार चुकी है, छः गोल उन्होंने कंसीड कर दिए, एक भी उनका पॉइंट नहीं है। डिनामो कीव एक ड्रॉ है, एक लॉस है और उन्होंने भी पांच गोल कंसीड कर दिए, एक भी उनका यहाँ पे गोल स्कोर नहीं हुआ है और उनका पॉइंट है एक। अगर मैं आपको दोनों का लास्ट दो मैचेस दिखाता हूँ जो इसी ग्रुप के हुए हैं यूसीएल में, तो बार्सिलोना सबसे पहले थ्री नील से बायर्न म्यूनिक से हार गई थी। ऑल्दो मैंने ये एक्सपेक्ट किया था कि बार्सिलोना बायर्न के आगे ज़्यादा कंपटीशन नहीं दे पाएगी, बायर्न ने हराया, लेकिन उनको उसके बाद थ्री नील से बेनफिका ने भी हरा दिया, जो कि एक बहुत शौक हार थी बार्सिलोना के लिए। डिनामो कीव ने एक गोललेस ड्रॉ खेला बेनफिका के अगेंस्ट ही, लेकिन फिर उनको बायर्न ने फाइव नील से थ्रैश कर दिया। तो अब आप एक चीज़ देखिए ना, ये दोनों ही टीम्स ने अभी तक देखा जाए तो एक भी गोल नहीं मारा और इवन बार्सिलोना ने तो अभी तक पॉइंट्स में एक भी पॉइंट पिकअप नहीं किया। अब दोस्तों क्या होगा ना, एंड ऑफ ग्रुप स्टेज में जब छः मैचेस हो जाएंगे तो जो टॉप टू टीम्स होगी इस ग्रुप की वो नेक्स्ट राउंड में क्वालिफाई हो जाएगी और जो थर्ड वाली टीम होगी उनको मिलेगा यूरोपा लीग का स्पॉट। तो आप इमेजिन भी नहीं कर सकते, अगर मान लीजिए बार्सिलोना बाहर हो जाती है ना, तो आप आपने I think imagine भी नहीं किया होगा कि बार्सिलोना जैसा क्लब पहले ही राउंड में बाहर हो जाएगा। तो मेरे अकॉर्डिंग अगर आज से बार्सिलोना नहीं जीतती है ना, तो इन पे इस ग्रुप से बाहर होने का खतरा मंडरा जाएगा, या इवन हम तो बार्सिलोना को यूरोपा लीग में भी खेलते हुए देखना एक्सपेक्ट नहीं कर सकते, जितनी पेडिग्री का बार्सिलोना क्लब है। तो मेरे अकॉर्डिंग बार्सिलोना आज से जाएगा कि पॉजिटिव स्टार्ट करे, जीतना आज से पॉइंट यहाँ पे मैक्सिमम पॉइंट लिए जाए, जिससे कि वो कैसे भी end of the group stage तक टॉप टू में फिनिश करे। सेम यही डिनामो कीव भी जाएगा, लेकिन मेरे अकॉर्डिंग बार्सिलोना को यहाँ पे ज़्यादा डेस्परेट होंगे उनके प्लेयर्स पॉइंट पिकअप करने के लिए। तो फिलहाल के लिए इस मैच में फेवरेट बार्सिलोना होगी, अपने घर में खेल रही है, रिसेंट फॉर्म अच्छी चल रही है, पिछला मैच वेलेंसिया के अगेंस्ट अच्छा जीता है, स्क्वाड क्वालिटी भी कीव के कंपैरिजन में काफ़ी अच्छी है। तो स्मॉल लीग में तो हम कीव बार्सिलोना को ही फेवरेट करके अपनी टीम बनाएंगे, लेकिन अगर आप ग्रैंड लीग खेल रहे हैं डिनामो कीव के फेवर में भी कुछ कॉम्बिनेशन बनाना, बिकॉज ये यूसीएल है दोस्तों, यूसीएल में प्लेयर्स लोगों के मोटिवेशन हाई रहते हैं, छोटी छोटी टीम हमने देखा है पास्ट में भी उलटफेर कर देती है। फिलहाल मैं आपको दो इंटरेस्टिंग फैक्ट बताता हूँ। नंबर वन है Barcelona have won their previous four matches against Dynamo Kyiv in Champions League, यानी कि डिनामो कीव के अगेंस्ट बार्सिलोना ने अपने चारों लास्ट चैंपियंस लीग मैचेस जीते हैं, जो कि एक पॉजिटिव साइन है बार्सिलोना के लिए। दूसरा है Barcelona have scored at least two goal in those last four games against Dynamo Kyiv, यानी कि पिछले जो चार गेम बार्सिलोना ने डिनामो कीव के अगेंस्ट जीते हैं ना, उन सभी गेम्स में बार्सिलोना ने एटलीस्ट दो गोल तो मारे हैं। लेकिन तब में और अब में फ़र्क यह है, उन सभी गेम्स में मेसी भी बार्सिलोना का पार्ट हुआ करते थे, जो कि अब बार्सिलोना का पार्ट नहीं है। तो बाकी मैंने आपको बता दिया, स्मॉल लीग में हम बार्सिलोना को फेवर करके ही टीम अपनी बनाएंगे। ग्रैंड लीग में भी मैक्सिमम टीम बार्सिलोना फेवर के लिए जाना, लेकिन कुछ टीम श्योरली डिनामो कीव फेवर की भी आप जरूर ले जाइएगा। फिलहाल हम प्रोबेबल लाइनअप पे आते हैं, उससे पहले एक चीज़ कहना चाहूँगा, इस मैच की फाइनल एसएल टीम और सभी फुटबॉल मैचेस हम Telegram Channel में कवर करते हैं, लिंक है डिस्क्रिप्शन में, जरूर से जरूर ज्वाइन कर लीजिए। अब हम बात करते हैं प्रोबेबल लाइनअप की। पहले हम बार्सिलोना की बात करेंगे, जो कि इस मैच में क्लियर कट फेवरेट है, तो स्मॉल लीग में हम इनके मैक्सिमम प्लेयर पिक करेंगे, यानी कि सेवन, और डिनामो कीव के पिक करेंगे सिर्फ फोर प्लेयर। तो बार्सिलोना के लिए पेड्री, अराउहो, डेम्बेले और ब्रेथवेट बाहर है। इसके अलावा एरिक गार्सिया इस मैच में सस्पेंडेड है। तो बार्सिलोना की इलेवन देखते हैं। टर स्टेगन इनके गोलकीपर होने वाले हैं, चार इनके डिफेंडर होंगे रोबर्टो, पीके, लॉन्गले और जॉर्डी अल्बा। अब पिछले मैच में क्या हुआ था ना, सर्जिनो डेस्ट वैसे तो एक राइट बैक है, लेकिन इनको एज अ राइट विंगर खिलाया था इनके जो मैनेजर है रोनाल्ड कोमैन उन्होंने, और ये मूव उनका वर्क कर गया था। और क्या बेहतरीन सर्जिनो डेस्ट ने उस मैच में परफॉर्मेंस दिया था एज अ राइट विंगर खेलते हुए। इवन इन्होंने कोटिन्हो को असिस्ट भी दिया था और बहुत बहुत इंप्रेसिव परफॉर्मेंस दिया था। तो इस मैच में भी Sergiño Dest as a right winger खेलने वाले हैं। अभी के लिए ये इनके जो तीन डिफेंडर है पीके, लॉन्गलेट और अल्बा, साथ में जो सर्जिनो डेस्ट है जो एज अ राइट विंगर खेलेंगे वैसे एक राइट बैक है। ये चार प्लेयर Dream11 ने डिफेंस सेक्शन में लिस्टेड किए हैं, जबकि रोबर्टो मिडफील्ड सेक्शन में लिस्टेड है। अभी के लिए क्या है ना, किसी एक टीम को क्लीन शीट के लिए बैक करना होगा, मैं बार्सिलोना को करूंगा बिकॉज ये अपने घर में खेल रही है। और दूसरा इनके मैक्सिमम डिफेंडर हम पिक करेंगे, उसका एक रीजन ये भी है, बार्सिलोना बहुत ज़्यादा हाई पोजीशन डोमिनेट करती है, इनके प्लेयर्स बहुत ज़्यादा पासिस बनाते हैं, खासतौर पर डिफेंडर्स। तो अभी के लिए और हाई चांसेस ये भी है कि आपका हर एक अपोनेंट, मोस्टली अपोनेंट बार्सिलोना को फेवर करके अपनी टीम बनाएगा। तो अभी के लिए हम भी बार्सिलोना मैक्सिमम डिफेंडर पिक करेंगे अपनी स्मॉल लीग टीम में। तो मिनिमम तीन डिफेंडर तो मैं श्योरली सजेस्ट करूंगा, आप इनके चारों डिफेंडर भी पिक कर सकते हैं, वो भी बहुत अच्छी स्ट्रेटेजी रह सकती है। अभी के लिए इनके दोनों फुल बैक्स जॉर्डी अल्बा और सर्जिनो डेस्ट में हंड्रेड परसेंट रिकमेंड करूंगा, दोनों बहुत बहुत अटैकिंग हैं और आपको डिफेंसिव पॉइंट भी दे सकते हैं। इवन डेस्ट तो एज अ विंगर ही खेल रहे हैं, तो इनसे और ज़्यादा आप गोल असिस्ट एक्सपेक्ट कर सकते हैं। तो ये दोनों मैं श्योरली रिकमेंड करूंगा। थर्ड चॉइस मेरी पीके रहेंगे, हेडर्स में अच्छे हैं, रैंडम हेडेड गोल कभी भी मार सकते हैं, पासेस बहुत ज़्यादा बनेंगे। तो अभी के लिए ये तीन डिफेंडर मेरे डन है। अगर आपको किसी एक को ड्रॉप करना है आप लॉन्गलेट को ड्रॉप कर सकते हैं, नहीं तो मेरे अकॉर्डिंग तो अभी के लिए मैं चारों ही पिक करने वाला हूँ। वैसे लॉन्गलेट भी ठीक ठाक है फैंटेसी वाइज, लेकिन अब किसी एक को ड्रॉप करना ही है तो वो मेरी चॉइस लॉन्गलेट रहेंगे। रोबर्टो का बीच में स्टार्टिंग ऑफ द सीजन अच्छा गया था, इन्होंने एक दो गोल भी मारे थे ला लीगा में, उसके बाद थोड़ा इन एंड आउट सा परफॉर्मेंस रहा है। अभी के लिए इनसे अच्छे ऑप्शंस हैं मेरे पास मिडफील्ड में, तो मैं रोबर्टो को इग्नोर कर रहा हूँ। किसी को पॉइंट लेना हो रोबर्टो पे पॉइंट ले सकते हैं। मिडफील्ड थ्री डियोंग, बुस्केट्स और पाब्लो गवीरा यानी कि गावी होंगे। गावी वैसे आप गेम प्ले देखेंगे बहुत अच्छा है, फ्यूचर है बार्सिलोना का, लेकिन फैंटेसी वाइज कुछ ज़्यादा खास अभी तक किया नहीं है, तो अभी के लिए इग्नोर करते हैं। डियोंग एक दोस्तों एक फैंटेसी एसेट है। फ्रेंकी डियोंग एक ऐसा प्लेयर है जो आपको डिफेंसिव यानी कि पासिंग, टैकलिंग, इंटरसेप्शन के भी पॉइंट देगा, चांस क्रिएट भी करके देगा और रैंडम गोल असिस्ट भी करने में केपेबल है। सिलेक्शन भी बहुत आई है, तो बहुत सेफ फैंटेसी प्लेयर है डियोंग। हर मैच में 20 से 25 सेफ पॉइंट देता ही है, प्लस गोल असिस्ट कर दे तो बोनस होगा। तो अभी के लिए फ्रेंकी डियोंग में यहाँ पे मिडफील्ड से नंबर वन रिकमेंडेशन मेरी रहेंगी, इनको मैं श्योरली पिक करने वाला हूँ। बुस्केट्स को भी आप पिक कर सकते हैं, ये भी डियोंग जैसे ही है, लेकिन ये उतना अटैकिंग नहीं है, डिफेंसिव माइंडेड प्लेयर है जो ज़्यादा पासेस करता है। I don't think इस मैच में उतने ज़्यादा टैकल्स इंटरसेप्शन करेगा। स्टिल बुस्केट्स भी एक रिलायबल ऑप्शन है बीस पच्चीस पॉइंट वाला, तो ये भी कंसीडर कर सकते हैं। डियोंग तो मस्ट पिक है, बुस्केट्स को आप कंसीडर कर सकते हैं। Forward to Memphis Depay, Messi के जाने के बाद इस टीम का टेलिस्मैन प्लस ऑन पेनाल्टीज है बंदा। पिछले मैच में एक गोल मारा पेनाल्टी में, एक असिस्ट दिया अंसु फाती को, तो डिपाई में श्योरली पिक करूंगा। चार गोल दो असिस्ट हैं और एक सेफ कैप्टनसी ऑप्शन भी इस मैच में रहने वाला है। अंसु फाती मैंने आपको लास्ट बार्सिलोना का मैच कवर किया था, उसमें भी बताया था क्या बेहतरीन ये प्लेयर है, फ्यूचर है बार्सिलोना का, मेसी को ये रिप्लेस कर सकते हैं फ्यूचर में, इतनी क्वालिटी है। दूसरा एक यंगस्टर है और पिछले मैच में आपको याद होगा हमने Depay captain Fati vice captain किया था, हमारा क्लीन स्वीप होता और फाती ने गोल मारा था। अभी तक दो या तीन मैचेस स्टार्ट किया, उन सभी मैचेस में फाती ने स्कोर किया है, तो फाती को मैं यहाँ पे श्योरली पिक करूंगा। और डिपाई और इनका कॉम्बिनेशन एक safe captain vice captaincy combination भी रहने वाला है, जिसमें safe captain Depay, safe vice captain Ansu Fati रहेंगे। आप इसका रिवर्स भी कर सकते हैं, अगर आपको लगता है अंसु फाती ज़्यादा अच्छा करेंगे, इनको कैप्टन डिपाई वाइस कैप्टन भी कर सकते हैं। इवन सर्जिनियो डेस भी एक अच्छे वाइस कैप्टनसी ऑप्शन रह सकते हैं, जिस पोजीशन में खेल रहे एज अ राइट विंगर, तो यहाँ से इनका गोल असिस्ट का चांस भी बढ़ जाता है। दूसरा ये डिफेंस सेक्शन में लिस्टेड है, अगर क्लीन शीट होती है उसके भी एक्स्ट्रा पॉइंट दे देंगे। तो ये बार्सिलोना की प्रोबेबल इलेवन है। यहाँ से मैंने आपको लगभग सभी इंपॉर्टेंट प्लेयर सभी चीज़ें एक्सप्लेन कर दी। अब इनके पास दो और प्लेयर है, एक कोटिनियो, अगर वो स्टार्ट करते हैं ठीक ठाक इंपॉर्टेंट ऑप्शन होंगे। एक है Sergio Aguero, I don't think वो स्टार्ट करेंगे, अगर वो स्टार्ट करते हैं आप जानती है world one of the best centre forward माने जाते हैं, अगर वो स्टार्ट करते हैं वो भी इंपॉर्टेंट होंगे। अभी के लिए मैं एक्सपेक्ट नहीं कर रहा हूँ वो दोनों स्टार्ट करने वाले हैं। तो ये बार्सिलोना की इलेवन थी और ये इनके स्टेट हैं। अभी तक ललीगा के यूसीएल में इन्होंने एक भी गोल नहीं मारा, तो इसके स्टेट दिखाने का कोई मतलब नहीं है। अपोनेंट की बात करने से पहले एक बार फिर रिमाइंड दिला देता हूँ, इस मैच की फाइनल एसएल टीम और सभी फुटबॉल मैचेस हम Telegram Channel में कवर करते हैं, लिंक है डिस्क्रिप्शन में, जरूर से जरूर ज्वाइन कर लीजिए। इसके साथ ही यूट्यूब चैनल भी सब्सक्राइब कर लीजिए, ऐसी फुटबॉल मैचेस के प्रीव्यू वीडियोस इसी यूट्यूब चैनल में मैं पोस्ट करता रहता हूँ। डिनामो कीव की बात करते हैं तो बुशियन इनके गोलकीपर इंपॉर्टेंट होंगे, इनको मैं श्योरली रिकमेंड करूंगा। चार इनके डिफेंडर है कैटजियोरा, जबरानी, शिरोटा और मिकोलेंको। अभी के लिए अगर आप इनके डिफेंडर पिक कर रहे हैं तो आप ये एक्सपेक्ट करें कि बार्सिलोना बहुत ज़्यादा गोल्स नहीं मारेगी। अगर बार्सिलोना तीन चार पाँच गोल मारती है तो इनके डिफेंडर नेगेटिव में पॉइंट दे सकते हैं, और बार्सिलोना धीरे धीरे फॉर्म में आ रही है तो अंसु फाती भी वापस आ गए और श्योरली केपेबल है तीन चार गोल मारने में। स्टिल अगर आपको इनके किसी एक डिफेंडर के साथ जाना है, मेरी चॉइस मिकोलेंको रहेंगे इनके लेफ्ट बैक।
जो आपको याद होगा कि यूक्रेन नेशनल टीम के लिए भी खेलते हैं, उनके लिए भी हम पिक करते हैं, अच्छे पॉइंट देते हैं फैंटेसी वाइज। और यहाँ पे भी है दोस्तों, एक तो इनके पास असिस्ट पोटेंशियल अच्छा है, दूसरा है टैकलिंग इंटरसेप्शन के अच्छे पॉइंट दे सकते हैं। आप देखिए ऑलरेडी इनकी लीग में तीन असिस्ट कर चुके हैं, ऑल्दो इनकी लीग का स्टैंडर्ड कोई ज़्यादा हाई नहीं है, वहाँ ज़्यादा कॉम्पिटिशन नहीं है, स्टिल तीन असिस्ट किए हैं तो क्वालिटी होगी। तो मिकोलेंको अभी के लिए मेरी पहली चॉइस रहेंगे। अगर इनको डिफेंस से किसी को कंसिडर करना है देन मे भी आप केटजीरो के साथ जा सकते हैं। बाकी सेंटर बैक्स ने कुछ ज़्यादा खास नहीं किया। वैसे तो मैं किसी भी डिफेंडर को पिक नहीं कर रहा हूँ, अगर आपको पिक करना है आप मिकोलेंको या केटजीरो में किसी एक या किसी दोनों को पिक कर सकते हैं। मिडफील्ड में डिफेंसिव मिडफील्ड में खेलेंगे सिडोरचुक और थोड़ा सा सेंट्रली खेलेंगे शपरेंको, जो अटैकिंग वर्क भी करते हैं। तो ये दोनों आपके लिए एक अच्छे ऑप्शन हो सकते हैं। सिडोरचुक आपको अच्छे टैकलिंग इंटरसेप्शन पासिंग के पॉइंट दे सकते हैं, लेकिन सपरेंको आपको रैंडम गोल असिस्ट करके भी दे सकते हैं टैकलिंग इंटरसेप्शन के साथ साथ। तो मे बी इन दोनों को आप कंसिडर कर सकते हैं, इन दोनों में किसी एक को तो आप श्योरली पिक कीजिए। अब ये पूरा आपके लक के ऊपर डिपेंड करता है, अगर आप इन दोनों में किसी एक को पिक करते हैं कि सिडोरचुक ज़्यादा पॉइंट देगा या सपरेंको, या आप दोनों पिक कर सकते हैं, कोई एक, ये पूरा आपका कॉल रहने वाला है। दोनों के बारे में मैंने बता दिया। लीग में आप देखिए एक गोल दो असिस्ट सपरेंको का भी है, उतने ज़्यादा गोल असिस्ट भी नहीं मारते, लेकिन केपेबल है रैंडम गोल असिस्ट मारने में। अब जो फॉरवर्ड फोर है इसमें एक प्लेयर है शिगांकोव कर का, दोस्तों ये प्लेयर इनका बेस्ट प्लेयर है आपके लीजिए, स्टेट वाइज भी, ओवरऑल क्वालिटी वाइज भी, और मेन बात यह है इन, इस टीम का पेनल्टी टेकर भी है। शियांकोव को मैं श्योरली पिक करूंगा, आठ गोल एक असिस्ट अभी तक कर चुका है यूक्रेनियन लीग में, तो इनको मैं यहाँ पे श्योरली रिकमेंड करूंगा। अगर आपको लग रहा है डिनामो स्कोर करेगी तो आप इनको वाइस कैप्टनसी के लिए भी कंसीडर कर सकते हैं। लेकिन इनके साथ दिक्कत क्या है, यूक्रेन नेशनल टीम में भी हो यहाँ भी हो, बड़े स्टेज में अभी तक परफॉर्म नहीं कर पाए। मतलब लीग में तो गोल्स वगैरह मारते हैं, बड़े स्टेज जैसे यूसीएल हो गया, यूक्रेन नेशनल टीम के लिए यूरोज में भी इनको चांस मिले, ऐसे बड़े स्टेजेस में अभी तक कुछ ज़्यादा खास इन्होंने नहीं किया। अगर आप श्योर हैं कि डिनामो स्कोर नहीं करेगी तो आप इनको ड्रॉप करने का पॉइंट ले सकते हैं, ऑल्दो इनका सिलेक्शन हाई है, ड्रॉप करना रिस्की रह सकता है। बुयालास्की ने भी अच्छा किया है, इंपॉर्टेंट ऑप्शन रहेंगे, सिलेक्शन हाई है, second goal top goal scorer है इनके भी सिक्स गोल, तो ये भी आप रिकमेंड कंसीडर कर सकते हैं। मेरे अकॉर्डिंग ये भी एक डिसेंट ऑप्शन आपके लिए रह सकते हैं। विटिन्यो अभी तक मुझे Dream11 में मिले भी नहीं, इनके स्टेट भी कुछ ज़्यादा खास नहीं है, इनको इग्नोर करते हैं। डी पेनिया अगर पॉइंट लेना इन पे लेना, वैसे इन इनकंसिस्टेंट प्लेयर है, एक मैच अच्छा जाता है, दो तीन मैचेस फ्लॉप जाते हैं, अभी के लिए मैं पिक तो नहीं करूंगा, लेकिन अगर आपको पॉइंट लेना है आप डी पेनिया पे पॉइंट ले सकते हैं। तो ये डिनामो कीव की प्रोबेबल इलेवन थी। यहाँ से मैंने आपको लगभग सभी इंपॉर्टेंट प्लेयर्स के बारे में बता दिया और ये इनके इस सीजन के स्टेट है। फिलहाल जो मेरी प्रिडिक्शन है, मैं जा रहा हूँ एक टू नील और या एक थ्री वन बार्सिलोना विक्ट्री के साथ। ऑल्दो अगर यहाँ पे डिनामो बार्सिलोना को हराती है, सरप्राइज तो उतना नहीं होगा बिकॉज यूसीएल है, हरा सकती है बार्सिलोना, उतनी अच्छी इस सीजन वर्क भी नहीं कर रही है, लेकिन स्टिल मुझे लग रहा है बार्सिलोना ये मैच निकाल लेगी अपने घर में। तो फिलहाल जो मेरी डेमो रफ टीम है, गोलकीपर मैंने लिए हैं डिनामो के, बार्सिलोना के मैं अभी के लिए चारों डिफेंडर प्लस डिपाई जो मेरे कैप्टन है अंसू फाती और डियोंग लेके हूँ। यहाँ मैंने श्यांकोव लिया जो इनके पेनल्टी टेकर है, टॉप स्कोरर सिडोरचुक और बुलाइस के लिए। आप बुलाविस्की या सिडोरचुक में किसी एक के प्लेस में सपारेंको को पिक कर सकते हैं, या आपको पॉइंट लेना है आप डी पेनिया पे पॉइंट ले सकते हैं। फिलहाल ये मेरी डेमो रफ टीम है, कैप्टन मेरे मेम्फिस डिपाई है, वाइस कैप्टनसी में ये दोनों सेव ऑप्शन रहेंगे अंसू फाती और डियोंग, और डिफेंस से सर्जिनियो देस्ट सेफ ऑप्शन रहेंगे। अगर आपको लग रहा अपोनेंट मारेगा, शियांकोव को वाइस कैप्टन कर सकते हैं। तो जो भी मेरी अपडेटेड फाइनल टीम होगी Telegram Channel में अपडेट हो जाएगी, लिंक है डिस्क्रिप्शन में, जरूर ज्वाइन कर लीजिए।